नमस्कार दोस्तों भूद भूद स्वागत करता हूँ आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल बोलेंड बेर मार्केट के अंदर और दोस्तों टीबियस मोटर्स में आज आज आपको बहुती सांदार तेजी देखने को मिलेए 9% से ज़्यादा की तेजी इस समय देखी जा 712 रुपए था और इस टॉक के आज रीजन क्या है इस तरह की तेजी दिखाने का तो यह साहिद आपको पता होना चाहिए कि स्टॉक की बात करें तो टीबियस मोटर्स अब एवी सेक्टर में आने के लिए अपनी सबसेडिर के लिए फंड रेजिंग के उपर बहुत सब्सक्रांदार तेजी देखी जारी है यहां पर आप देख सकते हैं टीबियस मोटर्स सेर जूम 11% और फंड रेजिंग वर्ज और इवी उनिट तो 11% तक की तेजी इसमें देखी गई थी लेकिन इस समय फिलाल 9% की तेजी देखी जारी है क्योंकि बहुत से लोग ऐसी त पैसा बनाएंगे स्टॉक मार्केट की हम बात करें किसी पर्टिकुलर एक स्टॉक की बात हम नहीं कर रहे हैं यहां पर तुट बहीं आपको पताईए कि टाटा मोटर्स टीबियस कंपनी भी फिर इसी लाइन पर चलती हुई नजर आ रही है और फंड रेजिंग की ऊपर य 500 मिलियन डॉलर यह रेज करने के लिए हैं अपनी सब्सेडरी किसके लिए एवी सेक्टर के लिए तो नहीं गाडियां आपको पताई कि आने वाला जमाना एवी गाडियों का है और एलेक्ट्रिक भीकल के लिए दौड लगी हुई है सभी कंपनियों के अंदर बहीं TBS मोट भी उनमें से कोई गाड़ी है और किस तरह की उसकी परफॉर्मेंस देखने को मिलती है तो उस हिसाब से आप भी जज़ कर पाएंगे कि कंपनी का फिचर किस तरह से हो सकता है और किस तरह की गाड़िया यह और नई ला सकते हैं EV सेक्टर के लिए यह किस तरह से अच्छा प दिलता है और बहीं आज ही के दिन इसने अपना 813 रुपए का 52 बीक हाई क्रियेट किया है क्योंकि खबर ही कुछ ऐसी देखने को मेरी है जिस बचे से स्टॉक में बहुत सांदार तेजी दिखी जा रही है और आने वाले टाइम में अगर हम बात करें तो स्टॉक के लिए ये बहुत अच्छी बाते होने वाली है अगर ये सारा फंड रेज भी हो जाता है और उसके बाद इनकी गाड़ियां अगर अच्छा परफॉर्म करती है तो बेसक 100% आपको यहां से मोटा मुनाफ़ा होगा लिकिन अगर बात करें तो ऐसी तेजियों में कभी-कभी आपको अच्छान रखने के बाद ही आपको अपने निवेश को कंट्रोल के साथ में और अपने माइंड का इस्तमाल करते हुए करना चाहिए बाकी दोस्तों आपको क्या लगता है कमेंट बॉक्स में बताईएगा और अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक बिटन दवाईएग झाल